हेलो दोस्तों, welcome to my channel Neha designs और मैं आपके दोस्त Neha Alvi. आज के इस वीडियो में हम आपके लेके आए हैं 11 से 12 साल के बच्चे के लिए सुंदर सी frock. ये हमारे देखिए सामने से ओपन है और इसे बनाने में हमारा सवा दो मीटर फैब्रिक यूज़ हुआ है। इसे बनाना बहुत आसान है, तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। और ये हमारी एक navratri special dress है, तो चलिए इसकी कटिंग और स्टिचिंग शुरू करते हैं। देखिए यहाँ से हमने इसको डबल, सबसे पहले हमने इसको डबल फोल्ड करना है और क्या करेंगे, हमने इसको अर्ज़ की साइड से डबल फोल्ड किया है, जिस साइड से हमारा अर्ज़ है, और अब इसको हम एक बार और फोल्ड करेंगे यहाँ से। और यहाँ से लेंगे हम अपने टॉप की लेंथ, तो टॉप की लेंथ हम यहाँ से रखेंगे ट्वेल्व इंच। ट्वेल्व इंच हम अपने टॉप की लेंथ तैयार करेंगे और इसमें एक्स्ट्रा हम रखेंगे वन इंच, तो थर्टीन इंच पर हम अपने टॉप की लेंथ लेंगे। ये हमें अपने टॉप के लिए फैब्रिक कट किया है, तो ये वाला जो हमारा फैब्रिक है इसको हटा देते हैं और जो हमारा टॉप है हम वो लेंगे। तो सबसे पहले हम इसको करेंगे यहाँ से दो पार्ट में डिवाइड और यहाँ से इनको फोल्ड करेंगे। सबसे पहले यहाँ से हम तीरे का मार्क करेंगे। तीरा हम लेंगे यहाँ से 5.5 इंच पर हम तीरा लेंगे और आर्म्स होल का मार्क भी हम 5.5 इंच पर करेंगे और ये हमारी टॉप की लेंथ है। तो चेस्ट का मार्क रखेंगे हम यहाँ से 7.5 इंच और जो हमारी कमर होगी उसका मार्क हम यहाँ से 7 इंच पर रखेंगे। जो हमारा शोल्डर है यहाँ से हम थोड़ा सा इसमें डाउन लगाएंगे। अब इसकी हमारी मार्किंग हो गई है, अब हम इसकी कटिंग करेंगे। यहाँ से हमने सिर्फ अपने जो हमारा जो फ्रंट वाला पार्ट है हमने उसकी कटिंग की है। अब हम उसकी बैक वाला जो पार्ट है उसकी कटिंग करेंगे। बैक वाले जो हमारे पार्ट के आर्म्स होल है इसको हमने थोड़ा सा एक्स्ट्रा कट किया है।
तो ये हमारा टॉप है, इसकी हमारी कटिंग हो गई है। इसके नीचे हम इसमें ऐड करेंगे लेयर, हमें चार लेयर कट करनी है। तो ये वाला जो पार्ट है अभी इसको एक साइड पे रखते हैं। देखिए हमारी जो ड्रेस है उसके हमें नीचे लेयर अटैच करनी है। तो टॉप हम कट कर चुके हैं और जो हमारी लेयर है उसमें सीधी सिर्फ हमें सीधी पट्टी कट करनी है। देखिए सीधी पट्टियाँ हमने कट कर ली हैं, इनका हम आपको पहले मेज़रमेंट बताते हैं। ये हमारी पहली लेयर होगी, इसमें जब इसमें ऐड करेंगे तो इसकी हमारी विड्थ है एट इंच हमने इसकी विड्थ रखी है और लेंथ है हमारी ट्वेंटी सेवन इंच और सेम मेज़रमेंट की हमने दो लेयर कट की है। ये हमारी पहली लेयर है और इसके बाद दूसरी लेयर जो होगी हमारी वो इससे हम बड़ी रखेंगे। तो उसके लिए देखिए हमने ये वाली लेयर कट की है। विड्थ हमारी चारों लेयर की सेम है, तो विड्थ हमारी एट इंच है और लेंथ है यहाँ से थर्टी नाइन इंच है और ये हमारी डबल फोल्ड है। तो ये हमारी सेकंड लेयर है और ये हमारी थर्ड लेयर जो है वो इससे बड़ी होगी। तो इसका मेज़रमेंट है विड्थ एट इंच है और लेंथ है इसकी फोर्टी इंच इसकी लेंथ है और उसको हम डबल करेंगे तो ये एट इंच इसकी लेंथ होगी। और इसी के साथ एक लेयर और है इसमें, इसकी लेंथ है ट्वेंटी सेवन इंच। तो टोटल हमारी एटी सेवन इंच की हमारी जो तीसरी लेयर है वो कट कर तैयार होगी। और ये हमारी लास्ट लेयर है फोर, ये हमारी फोर्थ लेयर है। तो फोर्थ लेयर की विड्थ है हमारी एट इंच और लेंथ हमने इसके यहाँ से रखी है ट्वेंटी एट इंच और इसको हम डबल फोल्ड करेंगे तो हमारी फिफ्टी सिक्स इंच होगी अगर हम इसको सिंगल करके मापेंगे। और सेम मेज़रमेंट में हमने तीन लेयर कट की हैं। तो देखिए ये हमारी तीन लेयर कट है सेम मेज़रमेंट में। ये हमारी फोर्थ लेयर कट हुई है। देखिए ये हमारी फोर्थ लेयर है, इससे छोटी हमारी थर्ड लेयर है और उससे छोटी हम सेकंड लेयर लेंगे और सबसे छोटी होगी हमारी फर्स्ट लेयर। तो चारों लेयर बनके हमारी बहुत सुंदर से कुर्ती वाला जो डिज़ाइन है वो बनकर तैयार होगा। तो हमारा जो ड्रेस है उसकी कटिंग हो गई है। चलिए अब इसकी स्टिचिंग शुरू करते हैं। जो हमारा टॉप है इसके लिए हम सबसे पहले नेक कट करना है। तो यहाँ से हम इसकी विड्थ लेंगे थ्री इंच पर, नेक की जो हमारी विड्थ होगी और लेंथ हम यहाँ से रखेंगे फोर इंच। ये हमारा फ्रंट वाला नेक है, इसकी कटिंग करेंगे। और बैक साइड के नेक की हम लेंथ रखेंगे यहाँ से थ्री इंच पर।
तो चलिए अब इसकी स्टिचिंग शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहले हमारा जो फ्रंट वाला नेक है हम इसे पाइपिंग करेंगे, तो इसको हटा देते हैं अभी। और उसके लिए हम देखिए रेप की पट्टी कट गई है, इसको अपने नेक पे रखेंगे और यहाँ पर हम इनको इन दोनों को एक साथ अटैच करेंगे। इसमें कट्स लगाएंगे। कट्स लगाने के बाद हमारा जो frock है, हमारा जो टॉप है, इसको पलटेंगे और यहाँ से हमारी जो पाइपिंग वाली पट्टी है इसको देखिए एक बार हम इस तरीके से पलटना है और अब इसके ऊपर एक पैर के गैप में सिलाई लगाएंगे। इसके बाद देखिए हमारा जो पाइपिंग है, देखिए ये वाला जो पार्ट है एक्स्ट्रा है हमारा, इसको हम कट कर देंगे। यहाँ से हमारा जो नेक का जो हमारा जो पाइपिंग वाला एक्स्ट्रा पार्ट था उसको हमने कट कर दिया है। अब ये जो हमारी पाइपिंग है इसको हम एक बार और फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। ये हमारा फ्रंट वाला पार्ट बनकर तैयार है। अब सेम तरीके से बैक वाला जो पार्ट है उस पर भी हम पाइपिंग कर लेंगे। देखिए हमारा जो बैक वाला पार्ट है इसमें हमने पाइपिंग कर ली, लेकिन इसको भी हमने सेकंड बार फोल्ड नहीं किया है। तो इसको हमें क्या करना है, देखिए ये वाली जो हमारी पाइपिंग है ये एक्स्ट्रा है, इसको हम बाहर निकालेंगे और यहाँ से अपने शोल्डर को सिल देंगे। अब इसको हम ओपन करेंगे।
और यहाँ से हमारी जो पाइपिंग है इसको फोल्ड करेंगे। नेक पे पाइपिंग करने के बाद हमें क्या करना है, ये जो हमारी पट्टी है बच गई थी, इसकी विड है हमारी, इसकी विड है हमारी टू इंच। तो हम इसमें अपनी जो आर्म्स होल है उसमें पाइपिंग करेंगे। तो इसको देखिए आप ओपन करेंगे, इसको फोल्ड करेंगे। इसमें कट्स लगाने के बाद हम इसको पलटेंगे और ये जो हमारा जॉइंट है इसको दबाते हुए इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। सेम तरीके से दूसरे आर्म्स होल पे भी हम पाइपिंग करेंगे। दोनों आर्म्स होल पे पाइपिंग करने के बाद हम यहाँ से अपने जो हमारी फिटिंग की सिलाई है वो लगाएंगे। देखिए हमारा जो टॉप है वो बनकर तैयार है। इसके बाद हमें नीचे की लेयर तैयार करनी है, तो इसको हम एक साइड पर रख देते हैं और पहले हम अपनी चारों लेयर तैयार करेंगे। ये हमारी पहली लेयर है और ये हमारी जो दो सेकंड लेयर है, दोनों लेयर है हमारी। इनको हमें तैयार कैसे करना है, देखिए पहले हम ये वाली लेयर लेंगे, इसको हम यहाँ से इसमें सिलाई लगाएंगे।
हमें सिर्फ एक साइड से इसको सिलाई करनी है, यहाँ से हमारा जो है ओपन रहेगा, इसको हमें सीधी एक पट्टी बना लेनी है। और सेम तरीके से हमारा जो बाकी की लेयर है उनमें भी हम ऐसे ही करेंगे। इसके बाद देखिए इसको तो अभी हम हटा देते हैं, इसे हम बाद में तैयार करेंगे। तो जो हमारी सेकंड लेयर है हम वो लेंगे और ये हमारी जॉइंट है तो इसमें हमें जॉइंट लगाने की ज़रूरत नहीं है, हमारी सीधी पट्टी है। तो इसमें हमें क्या करना है, ऊपर एक कच्ची सिलाई लगाएंगे, हम धागा खींचेंगे जिस तरीके से हम हमेशा करते हैं, और यहाँ पर इसको हम इसके साथ सिल देंगे। देखिए यहाँ पे हमने सिलाई लगाई है, यहाँ से हम एक धागा खींचेंगे और ये जो हमारी लेयर है इसको हम देखिए जो हमारी नीचे वाली लेयर है इसके इक्वल कर लेना है। बहुत हल्की हल्की सी हमारी इसमें गैदरिंग आएगी। देखिए हमारी ये सेकंड वाली लेयर है, इसमें हमारे देखिए इस तरीके से गैदरिंग आएगी, बहुत हल्की हल्की से हमें गैदरिंग देनी है। और इसके बाद हम क्या करेंगे, ये है हमारी फर्स्ट लेयर, तो हम अपनी फर्स्ट लेयर लेंगे और इन दोनों को एक साथ अटैच करना है हमें। ये हमारी सेकंड वाली लेयर इसके साथ अटैच हुई है और जिस तरीके से हमने सेकंड लेयर के साथ अटैच की है सेम तरीके से हम इसमें थर्ड वाली लेयर और जो हमारी फोर्थ लेयर है दोनों इसके साथ हम अटैच कर लेंगे। देखिए चारों लेयर हमने अटैच की है, इस तरीके से हमारी चारों लेयर अटैच हुई है। और जिस तरीके से हमने फ्रंट वाले पार्ट में अपनी सेकंड लेयर अटैच की थी सेम तरीके से हमने इसमें थर्ड लेयर और फोर्थ लेयर दोनों अटैच की है। और इस साइड से हमारा ये ओपन है। अब हमें यहाँ से कैसे इसको तैयार करना है, देखिए यहाँ से हम इसको लेंगे और इसको हमें यहाँ से देखिए यहाँ तक ही हम इसको सिल देंगे, वो थोड़ा सा हमें इसे यहाँ तक सिल देना है।
इसको हमने यहाँ से थ्री इंच, देखिए टू पॉइंट फाइव इंच पर हमने इसको यहाँ तक सिला है और इसके बाद हम करेंगे इसको फोल्ड। तो देखिए ये जो हमारा ओपन है, हम एक साइड से लेंगे इसको और यहाँ से इसको फोल्ड करेंगे। देखिए यहाँ से हमने इसको फोल्ड कर लिया है। इसके बाद हमें क्या करना है, देखिए ये हमारा जो है बिल्कुल हमारे टॉप के इक्वल है। अब हम क्या करेंगे, अपने टॉप को करेंगे फोल्ड और इसको मार्क करेंगे। ये हमारा सेंटर का मार्क है। अब ये वाला जो हमारा जॉइंट है हम सेंटर पे रखेंगे और यहाँ से अब इसको अटैच कर देंगे। तो दोस्तों हमारी जो frock है वो बनकर तैयार है। इसे कि हमने यहाँ पे इसमें कुछ बटन्स लगाए हैं, सेम फैब्रिक हमने यूज़ किया है और हमारी frock का फाइनल लुक बहुत ही सुंदर आ रहा है। तो आज की हमारी ये वीडियो आपको कैसी लगी ये आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। ये एक long frock है और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें, जिससे कि आप हमारी आने वाले किसी भी नई वीडियो को मिस ना कर सकें। फिर मिलेंगे आपसे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।